Hi friends, how are you? A very good morning. So today is twelfth May. चलिए देखते हैं आज क्या था। एक तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेल मत करा करिए। कोई इंपॉर्टेंट क्वेरी होती है, जैसे कल क्वेरी थी तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, वो सबको हेल्प करेगा, तो प्लीज़ मेल मत करिए। आप uh, कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन है तो बात अलग है, नहीं तो ऐसे प्लस मेल मत किया जाए। चलिए देखते हैं क्या है। थोड़ा सा इसराइल का इशू आज भी आया हुआ था जेरूसलम के बारे में, थोड़ा सा हमें इशू देखते हैं क्या था क्या नहीं था। देखिए 1917 में, 1917 में ब्रिटिश ने कहा सपोर्ट देते हैं हम जूइश को नेश अपना घर बनाने के लिए पैलेस्टीन में, अंडर द बाल्फोर डिक्लेरेशन। तो Balfour declaration becomes important for prelims. तो बाल्फोर डिक्लेरेशन जो हुई थी, बाल्फोर बेसिकली फॉरेन सेक्रेटरी थे ब्रिटेन में, तो उन्होंने कहा था, उन्होंने ही सारा ये काम कराया था, तो इसलिए बाल्फोर डिक्लेरेशन इसको कहा जाता है। ठीक है, उसमें अरब्स की नॉन जूइश कम्युनिटीज़ की वो नहीं ली गई थी, राय नहीं ली गई थी, उनका अधिकार का नहीं पूछा गया था, उनसे कंसर्न नहीं किया गया था, तो उस वजह से एक प्रोलॉन्ग वायलेंस चल रही है। फिर ब्रिटेन ने क्या करा, जैसे हमारे साथ हिंदुस्तान के साथ किया था कि एकदम छोड़ के चला गया था, वैसे ही उसने 1948 में अपनी फोर्सेस निकाल ली पैलेस्टीन से, और उन्होंने कहा कि अब जो भी है वो यूनाइटेड नेशंस देखेगा, मेरा कोई मतलब नहीं है। तो यूनाइटेड नेशन ने एक पार्टीशन प्लान क्रिएट किया जिसमें उन्होंने कहा ये जूइश रहेगा, ये अरब स्टेट्स रहेंगे इन पैलेस्टीन। तो जो पैलेस्टीन थे, जो ज्यूज़ थे पैलेस्टीन में, उन्होंने तो एक्सेप्ट कर लिया था, बट अरब्स ने नहीं किया था। ये याद रखिए, अरब्स ने नहीं किया था, पैलेस्टीन ने एक्सेप्ट किया और ज्यूज़ ने किया था एक्सेप्ट। तो इन 1948 में क्या हुआ, ज्यूइश ने डिक्लेयर कर दिया कि इसराइल इज़ इंडिपेंडेंट। तो उस वजह से अरब की जितनी भी बराबर बराबर में स्टेट थी उन्होंने उस पर अटैक कर दिया। उसके बाद जब वॉर के बाद जब एंड हुआ उस वॉर का, जिसको हम कहते हैं अरब इसराइल वॉर, उसके बाद क्या हुआ कि इसराइल के पास 50% मोर टेरिटरी थी, जितना ओरिजिनली यूएन ने पार्टीशन प्लान पे बनाया था उससे 50% ज़्यादा उन्होंने उस पर कब्जा कर लिया था। उसका रिजल्ट ये रहा कि जॉर्डन ने तो कंट्रोल कर लिया था, अभी मैं आपको मैप भी दिखाऊंगा, जॉर्डन ने तो कंट्रोल कर लिया था वेस्ट बैंक और जेरूसलेम की हॉली सिटीज़, और इजिप्ट ने कंट्रोल कर लिया था गाजा स्ट्रिप और सिनाई पेनिनसुला। 1967 में फिर वॉर हुआ जिसको कहते हैं सिक्स डे वॉर। उसमें इसराइल फोर्सेज ने गोलान हाइट सीरिया से वापस ले लिया, वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलेम जॉर्डन से वापस ले लिया, और सिनाई पेनिनसुला और गाजा स्ट्रिप ले ली इजिप्ट से वापस। उसका रिजल्ट ये रहा कि 1987 में हमस, एक जो वहाँ का जो कहते हैं कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उनका ऑफशूट हुआ। वो इजिप्ट के मुस्लिम ब्रदरहुड थे, उन्होंने कहा था कि हमें पैलेस्टीन को हर हालत में वापस लेना, एक एक इंच को, थ्रू वायलेंट जिहाद। ये कब बना? 1987 में बना। थोड़ा सा इसका मैप देखते हैं। देखिए ये है, दिस इज इसराइल. प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वेस्ट बैंक के बॉर्डरिंग क्या है। तो वेस्ट बैंक कई बार सुनने में लगता है कि वेस्ट की साइड होगा तो ये मेडिटेरेनियन सी को बॉर्डर करता होगा, ऐसा नहीं है। ये देखिए जब जॉर्डन का बॉर्डर देख रहे हैं, इधर ईस्ट बैंक कहते थे, इसको वेस्ट बैंक कहते थे, इसलिए इसको वेस्ट बैंक कहा जाता है। जैसे हमारे बंगाल को वेस्ट बंगाल कहा जाता है, है वो ईस्ट में, बट वो अलग अलग हुए थे तो ईस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल नाम पड़ा था, इसलिए वैसे ही इसका वेस्ट बैंक नाम पड़ा हुआ है। ये गाजा स्ट्रिप है इसराइल के, इधर ये इजिप्ट का बॉर्डर लगता है, ऊपर ये गोलान हाइट्स है जो इनका डिस्प्यूट है सीरिया के साथ।
आप इसको पॉज करके थोड़ा सा इसके बॉर्डरिंग नेशंस अच्छी तरह लिख लीजिए, कहाँ पे ये सब कुछ है कहाँ नहीं। दिस, ये जो आप गाजा स्ट्रिप के नीचे ये छोटा सा येलो पार्ट देखें, this is called Sinai Peninsula, और ये सारा का सारा ये इनके साथ इशू है। लेबनान के साथ इनका बॉर्डर लगता है, सीरिया के साथ बॉर्डर लगता है, पैलेस्टीन के साथ तो लगता ही है, जॉर्डन के साथ लगता है और, अ, इजिप्ट के साथ लगता है। थोड़ा सा इनके ऑफ शूट देख लेते हैं। तो गाजा स्ट्रिप क्या है, इसराइल और इजिप्ट के बीच में है। तो इसराइल ने ये 1967 के बाद ऑक्यूपाई कर लिया था, और बट इसमें क्या हुआ था, 2005 से इसराइल ने अपनी जूइश सेटलमेंट्स जो थी इस टेरिटरी से हटानी शुरू कर दिया। Under the Oslo peace process हुआ था, वो हम देखेंगे 1993 में हुआ था। उसके बाद से 2005 से इसराइल ने अपनी जो सेटलमेंट्स है वहाँ से हटाना शुरू कर दिया है। गोलान हाइट्स जो है, गोलान हाइट्स बेसिकली, अ, सीरिया से इन्होंने कैप्चर कर लिया था, और सारा का सारा अगर कब्जे करने की बात करें तो 1981 में इफेक्टिवली एनेक्स कर लिया था गोलान हाइट्स को। तो ये प्रीलिम्स में कई बार क्वेश्चन आता है कि Golan Heights is dispute between which countries, तो याद रखिएगा इसराइल एंड सीरिया। और एक बार क्वेश्चन इसका ऐसे आया था कि जो, अ, गोलान हाइट्स का डिस्प्यूट है वो कहाँ पे है, तो उसमें ये दे रखा था सऊदी अरब में है, मिडिल ईस्ट में, तो ये कहाँ पे है, मिडिल ईस्ट में है। और रिसेंटली यूएसए ने भी ऑफिशियली रिकग्नाइज किया है कि जेरूसलेम और गोलान हाइट्स जो हैं वो पार्ट ऑफ इसराइल हैं। इनकी तो आदत है आग लगाना। उस वक्त पैलेस्टीनियन अथॉरिटी का देखेंगे। पैलेस्टीनियन अथॉरिटी हुई थी क्रिएट बाय 1993 ओस्लो अकॉर्ड्स। ये ऑफिशियल गवर्निंग बॉडी है पैलेस्टीनियन पीपल की। इसको लेड करते हैं प्रेसिडेंट महमूद अब्बास, वो फतह फैक्शन के हैं। और फतह देख लेते हैं, फतह और हमस में, हमस में लड़ाई रहती है। फतह क्या है, ये इनको फाउंड किया था, अ, यासिर अराफत ने नाइनटीन फिफ्टीज़। जो फतह है वो लार्जेस्ट पैलेस्टीनियन पॉलिटिकल फैक्शन है फतह। जैसे यहाँ पे अगर सपोज करिए जब आज़ादी हुई थी तो कांग्रेस थी, तो वैसे ही उ-, यहाँ पे जब हुआ तो वहाँ पे बनी जो लार्जेस्ट पॉलिटिकल फैक्शन है वो है फतह। और फतह जो है वो एक सेकुलर मूवमेंट है, वो नॉमिनली रिकग्नाइज भी करता है इसराइल को और उनके साथ पार्टिसिपेट भी करता है पीस प्रोसेस में। बट जो हमस है, हमस एक टेरिटरी, अ, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है बाय यूएस गवर्नमेंट। और इन 2006 हमस ने पैलेस्टीनियन अथॉरिटी लेजिस्लेटिव इलेक्शंस जीत लिए थे और उन्होंने फतह को गाज़ा से भगा दिया था। तो अब जो गाज़ा स्ट्रिप पे जो रूल करता है वो करता है हमस। तो इनका जो डिस्प्यूट चलता है गाज़ा स्ट्रिप में हमस के साथ बेसिकली चलता है इसराइल का, ठीक है। अब I think आपका ये सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद एक एडिटोरियल पे था कि इंडियन वेरिएंट जो है बी वन सिक्स वन सेवन, इसको जो है, अ, वेरिएंट ऑफ कंसर्न्स में डाल दिया है बाय डब्ल्यू एच ओ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इसकी ग्रेटर इंटरनेशनल स्क्रूटनी करी जाएगी। अभी तक तो जो थे बहुत सारे हैं वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट हैं, बट वेरिएंट ऑफ कंसर्न जो होता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बी वन सिक्स वन सेवन जिसको इंडियन वेरिएंट भी कहेंगे, उसके अलावा कौन कौन से हैं? UK variant B one one seven, South African B one three five one and Brazil variant P two. ये याद रखिएगा, it is important for prelims. और वैसे तो क्या होता है, कौन वेरिएंट ऑफ कंसर्न आपसे पूछ सकते हैं कि कौन तय करता है this virus is variant of concern. तो याद रखिएगा जो उस जिस कंट्री में होगा पर्टिकुलर, उसकी हेल्थ अथॉरिटीज़ ही डिसाइड करती हैं और उस फ्लैग करती हैं उस पोटेंशियल वीओसी को, और कोई नहीं करता, वहीं की हेल्थ अथॉरिटीज़ करती हैं। इंडिया ने थोड़ी देरी की, यूके ने हमसे पहले हमारी वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न कह दिया था, इस वजह से डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर करा, हम लोग थोड़ा लेट हो गए थे करने में। और अगर किसी को वेरिएंट ऑफ कंसर्न करना है, ये इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स, तो उसको उसके अंदर क्या खासियत होनी चाहिए कि उसको हम वीओसी का दर्जा दें, वो होना चाहिए कि इंक्रीज्ड ट्रांसमिशन होना चाहिए, कंटेजियस होना चाहिए, और उससे जो है बहुत ज़्यादा सीवियर डिजीज़ होनी चाहिए। और तीसरा ये है कि डायग्नोस्टिक टेस्ट में भी वो अपनी डिटेक्शन इवेड करे। मतलब कल को अगर आप सपोज करिए एक पर्सन को कोरोना हो जाए और वो जाए टेस्ट कराने, उसको कोरोना ही ना आए, तो उसको कहते हैं evading detection during diagnostic test. तो दैट इज़ इंपॉर्टेंट. अगर आपको जानना है what is genome sequencing, what is mutation, जिसको जानना है, जिनको पता है, ज़रूरी नहीं है कि वो लेक्चर सुने, बट जिनको जानना है they can refer ninth April lecture, it is very important. आपको पता चल जाएगा what is genome sequencing and what is mutation. इससे आप लेक्चर रेफर करने से ये भी होगा कि आपके बैकलॉग्स कंप्लीट हो जाएंगे और हो सकता है कि उन लेक्चर्स में आपको और भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें सुनने को मिले। एक एडिटोरियल पे था Nepal issue, it is not important. हमें थोड़ा देखना है कि india nepal के बीच में डिस्प्यूट क्या है, वो आप इलेवेंथ जनवरी का लेक्चर सुन सकते हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद आप जो थोड़ा सा नेपाल पीएम कैसे बना था कैसे नहीं बना था, वो ट्वेंटी सिक्स जनवरी का लेक्चर सुन सकते हैं। देखिए जिनको सुनना है वो सुन सकते हैं, जिनको लगता है कि सर पुराने लेक्चर्स पढ़ेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, आपको मैं फिर वही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं वो कभी ये नहीं देखते कि कितना लंबा होगा कितना नहीं, उनको हमेशा गेन करनी होती है नॉलेज। और अगर आप जो लोग लेट आ रहे हैं, अब उन्होंने बैकलॉग्स हो गए हैं तो उनको धीरे धीरे कंप्लीट करना चाहिए। मैं देख रहा हूँ कितने अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, जो लोग पहले अपने हर महीने का कंप्लीट कर रहे हैं, डेली का तो सुन ही रहे हैं और पीछे महीने का भी कंप्लीट कर रहे हैं, and I really appreciate that, those are called serious aspirants. उसके बाद एक एडिटोरियल पे था कोविड मिसहैंडलिंग foretold in the budget, ये बिल्कुल नहीं पढ़िएगा, इसके नोट्स भी मत बनाइएगा अगर आपको लगता है मैंने नहीं बनाए हैं, क्योंकि ये बेसिकली कांग्रेस पार्टी की स्टेटमेंट है अगेंस्ट अनदर पार्टी, चाहे वो बीजेपी हो चाहे कोई हो, तो इट इज़ नॉट इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर वो कुछ कह रहे हैं तो उनका जवाब भी सामने से मिल जाएगा, तो उन चीज़ों के नोट्स मत बनाया करिए। उसके बाद आपने देखा होगा कि इन एडिटोरियल पे वो थोड़ा दे रखा था कि इंडिया को क्या सीखना है क्या नहीं सीखना। भैया आप हमें मत बताओ क्या सीखना, हम अपनी गलतियों से सीख रहे हैं। तो हमें क्या ज़रूरी है कि India versus China dispute, finger areas, L A C में क्या प्रॉब्लम है, एल ओ सी में क्या प्रॉब्लम है, वो आप ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी का लेक्चर, इलेवंथ फरवरी का लेक्चर, ट्वेंटी थर्ड मार्च का लेक्चर, फिफ्टींथ अप्रैल का लेक्चर, ये चार लेक्चर्स हैं। आपका सारा का सारा इंडिया वर्सेस चाइना डिस्प्यूट बिल्कुल रिजॉल्व हो जाएगा, आपको कहीं भी कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं होप करता हूँ कि आप ये लेक्चर सुन लेंगे। उसके बाद india china इन क्वाड का क्या है कि आपको पता है चाइना को क्वाड से प्रॉब्लम है, इंडिया कैसे तालमेल बिठाएगा, वो सब आप ट्वेंटी मार्च के लेक्चर में सुन सकते हैं। It is very very important, the lectures are very important. उसके बाद एक एडिटोरियल पता चाइल्ड एडॉप्शन का, Hague Convention का, उसको अगर आप सुनना चाहते हैं, वो सारा हमने cara का, Hague Convention बहुत छोटे से में डिक्लेयर मतलब सारा डिस्कस किया हुआ है ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी के लेक्चर में।
उसके बाद एक फॉडर है कि देखिए क्या कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के इस टाइम हम क्या मेजर्स ले सकते हैं। It is important for mains कि आपको लिखना हो तो आप कह सकते हैं कि देखिए उस टाइम तक अगर हो गया तो आप लिख सकते हैं these steps have been taken, और अगर नहीं हुआ तो आप कह सकते हैं कि रिडक्शन करना चाहिए जीएसटी में, मतलब ज़ीरो रेट लगाया जाए क्रिटिकल रॉ मटेरियल्स के लिए, GST free imports, direct cash incentives दिया जाए प्रोड्यूसर्स को, और ताकि जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स हैं और अदर क्रिटिकल सप्लाईज हैं वो चीपर हो सकें। This is just a fodder, आप लिख सकते हैं, ये टैक्स एक्सपर्ट्स ने दिए तो अच्छी रहती है, ये आप लाइन लिख सकते हैं। और अगर ये आपके मेंस तक अगर हो गया तो आप लिख सकते हैं this has been done by the government which is very great step, ठीक है, इनिशिएटिव है ये, जो भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप ये एक वैसे एक आपको प्रीलिम्स के लिए है कि इस बार जो इनका सेंसस होता है चाइना का हर दस साल बाद, उसमें इनकी इस बार स्लो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट आई है, तो लोएस्ट नंबर है since 1961। This is important for prelims कि कई बार स्टेटमेंट आ जाती है तो ये बहुत अच्छा आपके प्रीलिम्स के लिए पॉइंट है। और इसमें लिखा है कि इंडिया इसको ओवरटेक कर लेगा by as early as 2025। It is an assumption, तो आप इसको अपने फॉर्डर में मेंस के यूज़ कर सकते हैं कि हमारी पॉपुलेशन जिस हिसाब से बढ़ रही है तो हम इसको ओवरटेक कर लेंगे चाइना को। चाइना ने भी कहा है कि हम 2025 तक कर लेंगे, तो इट इज़ एन एजम्पशन, तो it is not important for prelims but it is important अगर आप ये फॉर्डर की तरह इसको लिखेंगे मेन्स में। तो ये स्लोइंग ग्रोथ रेट है जो चाइना के लिए एक, आपको पता है स्ट्रिंजेंट फैमिली प्लानिंग रूल्स थे, वन चाइल्ड पॉलिसी कहा जाता है जिसको 1960 में आई थी, 61 में आई थी। तो अब क्या है कि वो थोड़ी सी दिक्कत पैदा कर रहा है क्योंकि उनको लग रहा है कि उनकी सोसाइटी बहुत जल्दी बढ़ रही है उम्र की तरफ, बूढ़े हो रहे हैं, एजिंग सोसाइटी हो रही है, और वो इम्पैक्ट डालेगा चाइना की लेबर फोर्स पे। और इसलिए 2016 में टू टू चिल्ड्रन पॉलिसी ले आए थे कि तब उन्होंने कहा था कि अलाउ कर दिया था कपल्स को to have two childrens, but वो करने के बाद भी अब वो फेल हो गया है। क्यों हो गया है? क्योंकि वो लोगों का ना लाइफस्टाइल बन चुका है और लोगों ने प्रेफरेंस भी नहीं है कि वो हम एक से ज़्यादा करें, तो इसलिए पर्टिकुलरली इन अर्बन एरियाज। तो ये एक चिंता का विषय हो चुका है चाइना के लिए। तो थोड़ा सा ये पॉइंट्स हैं, ये नीचे वाले पॉइंट्स आपको मेंस में काम आएंगे, ऊपर वाला आपको प्रीलिम्स के लिए याद रखना है। चाइना की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट सिंस 1961 अब इस बार लोएस्ट रही है, ये आपको याद रखना होगा। उसके बाद एक ओ आई सी का दे रखा था, आपको पता है चाइना पाकिस्तान को पैसे दिए सऊदी अरब ने, देने तो अच्छी बात है भैया, उनको ज़रूरत भी है, तो अपनी ऐसी तैसी में जाएं, पैसे लें, कुछ ही करें। ओ आई सी का देखते हैं थोड़ा सा, ऑर्गेनाइजेशन of islamic countries का, ये क्या है क्या नहीं। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, 1969 में फाउंड हुई थी। It is important for prelims, mains के लिए ज़रूरी नहीं है, तो अपने प्रीलिम्स के डायरी में बनाइएगा। 57 मेंबर स्टेट्स हैं इसमें, second largest inter governmental organisation है ये आफ्टर यूएन। और उसके बाद ये क्या, इनका स्टेटमेंट क्या है, इनकी वो क्या है कि क्या कहते हैं कि अपने आप को, ये कहते हैं कि we are the collective voice of Muslim world, और हम सेफ गार्ड करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे interest of Muslim world in the spirit of promoting international peace and harmony, ठीक है। उसके बाद ओ आई सी का अपना परमानेंट डेलीगेशन है to United Nations and European Union, it is very important, याद रखिएगा प्रीलिम्स के लिए। और ये कब एस्टैब्लिश हुआ था? ये हुआ था 1969 में किंगडम ऑफ मोरक्को में, जो समिट हुई थी वहाँ पे मोरक्को में, तो तब ये आई ओ आई सी बना था। उसका हेडक्वार्टर का है <clears throat> सऊदी अरब में इसका हेडक्वार्टर है। इंडिया इसका मेंबर है, नहीं मेंबर है। कौन कौन मेंबर्स अगर आप याद रखेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी 57 कंट्रीज़, तो इतना ही याद रखिए इंडिया इसका मेंबर नहीं है। और क्योंकि वो उन्हीं को रखा जाता है जो मेजॉरिटी जिनके यहाँ पॉपुलेशन हो ना मुस्लिम्स की। सपोज करिए इंडिया में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, आज के देखा जाए तो पाकिस्तान से ज़्यादा मुसलमान इंडिया में है, बट इंडिया में पॉपुलेशन अगर देखा जाए तो तेरह चौदह या सोलह परसेंट के करीब रहती है मुस्लिम्स की। बट वो चाहते हैं कि जिस कंट्री में मुस्लिम परसेंटेज ज़्यादा हो वो ही ओ आई सी का मेंबर बन सकता है, तो इसलिए इंडिया मेंबर नहीं है, याद रखिएगा। बट इसको 2019 में अपने फोर्टी सिक्स सेशन में फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी जब इंडिया को इन्वाइट किया गया था, याद रखिएगा। उसके बाद एक स्पोर्ट्स पेज पे था, देखिए आप बहुत दिनों से सुन रहे होंगे कि बैम्बू का बैट बनाया जाएगा, क्यों नहीं बना रहे, प्रॉब्लम क्या है, it is very important for prelims, not important for mains. याद रखिएगा 5.3.2 जो लॉ है वो स्टेट करता है कि जो ब्लेड होना चाहिए ना बैट का, मतलब जहाँ से खेलते हो आप बल्ला, वो सिर्फ वुड का होना चाहिए। और अगर बैम्बू की बात करी जाए तो वो अल्टरनेटिव तो है, very good alternative to willow, but ये एक ग्रास है कंसिडर करा जाता है। बैम्बू इज़ अ ग्रास, ये याद रखिएगा, bamboo is not a wood, bamboo is a grass. तो इसलिए लॉ में चेंजेस करने पड़ेंगे। और दूसरा क्या है कि जो करंट लॉ है वो लेमिनेशन को ब्लेड के, जो हम जिसे खेलते हैं आगे का जो हिस्सा होता है उसको लेमिनेशन करना अलाउड नहीं है। जूनियर बैट्स में अलाउड है, वैसे लेमिनेशन अलाउड नहीं है। और जो भी bamboo bats बनते हैं वो लेमिनेटेड ही बनेंगे। अब बैम्बू की खासियत क्या है जो इसके पीछे भाग रहे हैं, याद रखिएगा, बैम्बू जो है स्टिफर है, हार्डर है, स्ट्रॉन्गर है than those made of willow. But इसकी प्रॉब्लम क्या है, ये ब्रिटल भी है। ब्रिटल का मतलब होता है कि है तो मजबूत मगर आसानी से टूट जाने वाला, ठीक है। और इसके स्वीट स्पॉट्स बहुत ज़्यादा हैं। स्वीट स्पॉट्स क्या होता है, बहुत अच्छा होता है बैट्समैन के लिए। स्वीट स्पॉट का मतलब ये होता है, कहते हैं ना कि यार अगर कल को मतलब स्वीट स्पॉट पे अगर मेरे बैट पे लग गई तो सीधा ही चौका है। तो वहाँ से क्या होता है कि बैट की जब वो बॉल को मारने की स्पीड होती है वो बढ़ जाती है स्वीट स्पॉट से, और बहुत जल्दी चौका छक्का या बहुत दूर के शॉट्स लग जाते हैं उससे। तो कहते हैं कि closer to the toe of the bat, ठीक है। और उसके बाद एमसीसी का अपना उसूल है कि balance of bat and ball में रिमेन रहे, ये काम किसका है, एमसीसी का देखने का। अगर अब कहते हैं कि क्यों एक बैम्बू को हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, स्टिफर, हार्डर, स्ट्रॉन्गर, ये तो देख ही लिया, और क्या वजह, वो ये है कि एक तो ये सस्टेनेबल है, चीपर है। अगर इंग्लिश विलो से कंपेयर किया जाए तो it is sustainable and cheaper, तो आपके पास ऑप्शंस आ सकती हैं। तो याद रखिएगा it is stronger, harder, stiffer than willow, it is sustainable and cheaper than willow. और दूसरा क्या कहते हैं कि एक तो विलो की कमी पड़ गई है, क्योंकि विलो के जो पेड़ होता है उसको उगने में पंद्रह साल लगते हैं मैच्योर होने में, जबकि जो बैम्बू है वो सेवन ईयर्स में ही मैच्योरिटी में पहुंच जाती है। और उसके बाद जो मैच्योरिटी की बात दूसरी बात है, दूसरा ये है कि इसकी प्रोडक्शन बहुत है चाइना में और साउथ ईस्ट एशिया में बैम्बू उगता बहुत ज़्यादा है, और आने वाली जो क्रिकेट प्लेइंग कंट्रीज़ हैं उनमें शायद चाइना वगैरह भी पार्ट ले रही है, तो ईजी हो जाएगा, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और मुझे बड़ा अच्छा लगा ये क्वेश्चन पढ़ के कि when there is already a provision of compulsory licensing in India domestic law, why we are seeking TRIPS waiver.
तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको पहले सुनिए, एक रॉ वे में सुनाता हूँ, फिर उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन को कैसे हमने मेंस में लिखना है, कैसे नहीं लिखना है, how we have to write in the mains. But first try to listen, I will make you understand in a very raw way and a very easy way which make you understand in a better way, ठीक है। और दूसरी मेरी आप all the serious aspirants try to listen analysis from day one, second January onwards. मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, करंट का तो you have to listen, but अपने जो पुराने बैकलॉग्स हैं तीन तीन चार चार लेक्चर करके कंप्लीट करिए। मैं देख रहा हूँ मेरे पास बहुत पुराने लेक्चर्स में कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हम लोग कर रहे हैं and they are really doing it और बड़े अच्छी तरह कर रहे हैं, उनको बहुत फ़ायदा होगा उससे। चलिए आप एक सपोज करिए, मैं आपको एक सिचुएशन बताता हूँ। आप इंडिया में रहते हैं और इंडिया में आप लोगों को पता है हम रोटी खाते हैं। रोटी का एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बड़े ध्यान से सुनिएगा। रोटी जो है वो उसका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है अमेरिका के पास। अमेरिका ही रोटी बना सकता है, हम लोग रोटी नहीं बना सकते। अमेरिका हमें रोटी सप्लाई करता है तो हम रोटी खाते हैं। रोटी आती, जो वो रोटी देते हैं, चपाती देते हैं, वो हमें देते हैं एक चपाती हज़ार रुपये की। तो हमें प्रॉब्लम है, एक तो महंगी पड़ेगी, दूसरा हमारी कंट्री देखेगी, गवर्नमेंट देखेगी भैया इससे लोग मेरे भूखे मर रहे हैं, जो गरीब हैं वो अफोर्ड नहीं कर सकते हज़ार रुपये की। तो हम इंडिया गवर्नमेंट को कहते हैं भैया आप अपना कंपलसरी LICENCING इशू कर दो। कंपलसरी LICENCING से क्या होगा कि फिर उसका हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जो अमेरिका का है वो नहीं चला जाएगा। अब जो है इंडिया जो है अपनी रोटी खुद बनाएगा। अब आती है इसमें चार पांच कंडीशंस, प्रॉब्लम्स जो आती हैं या क्या फेस होता है और इंडिया इस टाइम किस सिचुएशन में वो भी हम देखेंगे। पहली प्रॉब्लम ये आती है कि आटा बनाने के लिए, रोटी बनाने के लिए हमें चाहिएगा गेहूँ, वी नीड वीट। अब हमारे पास अगर वीट नहीं है तो हम रोटी कैसे बनाएंगे? इसको आप समझिए कि ये हो गया मेडिसिन की, वैक्सीन की सॉल्ट। अगर हमारे पास सॉल्ट ही नहीं होगा तो हम कैसे बनाएंगे? चलिए हमने बात बड़ी करी और यूएस हमें, अगर यूएस के पास वीट है, यूएस हमें देगा नहीं क्योंकि TRIPS waiver है, TRIPS waiver नहीं है, वो कहेगा मैं क्यों दूं अपनी चीज़ आपको। चलिए हमने कहीं किसी तरीके से हमने वीट उगा भी लिया या वीट कहीं से हमने अरेंज कर भी लिया। अब वीट का आपको पता है कि एक प्रोसेस तो होता नहीं है, वीट को हमें फ्लोर मिल में लेके जाना पड़ेगा और हमें उसका आटा बनाना पड़ेगा। अब क्या है कि हमारे पास फ्लोर मिल्स नहीं है, सेकेंड प्रॉब्लम। चलिए फ्लोर मिल भी है हमारे पास, हमने आटा बना लिया। आटा बनाने के बाद हमें ये नहीं पता कि आटा में कितना पानी डाला जाता है। आपको मैं बता रहा हूँ एक एक का प्रॉब्लम समझिएगा। पहली प्रॉब्लम क्या है कि हमारे पास वीट नहीं है। सेकंड प्रॉब्लम ये है कि अगर वीट है भी तो हमारे पास फ्लोर मिल्स नहीं है। थर्ड प्रॉब्लम ये है कि अगर हमने हमारे पास फ्लोर मिल्स है तो हमने आटा बना भी लिया, तो थर्ड प्रॉब्लम हमारी ये है कि हमें ये नहीं पता कि आटा में कितना पानी डाला जाता है ताकि वो डो बन जाए और ईजिली उससे रोटी बन जाए। यह है थर्ड प्रॉब्लम।
फोर्थ प्रॉब्लम है कि अगर सपोज़ हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नो हाउ है कि हम कैसे उस आटे से चपाती बना सकते हैं, वो हमें पता है, बट डिक्लेरेशन में एक प्रोविज़न है कि वो हम अपने सेल्फ यूज़, डोमेस्टिक यूज़ के लिए तो यूज़ कर सकते हैं, हम किसी और देश को नहीं दे सकते। अब उसमें सपोज़ करिए कोई गरीब देश है, कोई पुअर कंट्री है, वो ये कहता है कि मुझे, मैं भी अफोर्ड नहीं कर सकता रोटी यूएस से लेना हज़ार रुपये में, और इंडिया कहता है कि कोई बात नहीं, मैं आपको वो रोटी एक रुपये में दे दूंगा। कहाँ तो हज़ार रुपये, कहाँ एक रुपये। और बिलीव मी, ऐसा हुआ है वैक्सीन के साथ। जब एड्स की वैक्सीन आई थी या कोई भी जो चीज़ें आई हैं, जो हमने जेनरिक वैक्सीन्स बनाई हैं, उनका डिफरेंस जो है अमाउंट का वो यही रहा है। अगर मैं आपको हज़ार और एक की बता रहा हूँ तो ये करीबन रहा है एक लाख और हज़ार रुपये का, बहुत फ़र्क रहा है। तो हम कहते हैं कि हम एक रुपये में तेरे को दे देंगे। बट अब डब्ल्यू टी ओ की क्या रूलिंग है कि कंपलसरी LICENCING आप अपने डोमेस्टिक के लिए यूज़ कर सकते हैं या नॉन कॉम्पिटिटिव पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, बट आप दूसरे का कंपटीशन, जो यूएस का कंपटीशन में अगर हम आ जाएंगे, अगर हम एक रुपये में देंगे तो वो आप नहीं कर सकते। चलिए हम उसको देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उसके बाद क्या हुआ था, 2003 में अमेंडमेंट कर दी गई थी कि जो पुअर नेशंस हैं वो भी ऑल्टरनेट ऑप्शंस ले सकते हैं फॉर देयर कंट्री, क्योंकि उनको भी बचना है उस चीज़ से। चलिए उसमें हम इंडिया से लेना भी शुरू कर दिया। अब उसमें क्या होता है कि अब एक तो वो लेना, वो तो हो जाता है एक बहुत कम्बरसम प्रोसेस, और एक प्रोसेस होता है कि हम सीधा सीधा TRIPS WAIVER ले लें और ईजिली TRIPS WAIVER मिलते ही इंडिया साउथ अफ्रीका को दे देगा या इंडिया किसी भी गरीब नेशन को दे देगा। ये प्रॉब्लम्स हैं कि आपके पास पहले तो वीट नहीं है, वीट है तो आपके पास आटा बनाने की टेक्नोलॉजी नहीं है, आटा बनाने की टेक्नोलॉजी है तो आपको ये नहीं पता कि रोटी कैसे बनेगी। अगर रोटी बनाना भी पता है तो फिर आप वो अपने सिर्फ डोमेस्टिक यूज़ के लिए कर सकते हो, आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। अगर एक्सपोर्ट भी कर रहे हो तो उसमें इतना कम्बरसम प्रोसेस है, अगर एक्सपोर्ट करना है तो वो डब्ल्यू टी ओ में दिक्कत आती है। तो इस तरह, इस वजह से वो चाह रहे हैं कि TRIPS WAIVER मिल जाए ताकि ये सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाए। I hope आपको समझ आ गया होगा। अब हम देखते हैं इसके नोट्स। पहले तो आपको जब भी TRIPS WTO issue आएगा तो आपको पहले तो ट्वेंटी एट्थ अप्रैल का लेक्चर सुनना है ताकि आपको दोहा डिक्लेरेशन, कंपलसरी LICENCING सब समझ आ जाए। उसमें था कि 1995 में जब डब्ल्यू टी ओ हुआ, जिसमें TRIPS एग्रीमेंट आया, उसमें यह था कि जितनी भी सिग्नेटरी कंट्रीज़ हैं उनको अपने डोमेस्टिक लॉज बनाने पड़ेंगे जिसमें आईपी प्रोटेक्शन दी जाएगी। उसके बाद क्या हुआ कि 1998 में अमेरिकन कंपनीज ने साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट को स्यू करा कि वो उनके ड्रग फार्मूला का यूज़ कर रही है फॉर एड्स, जो उनके एड्स फैला था उसको फाइट करने के लिए उन्होंने जो दवाई निकाली है वो हमारे, हमारा उसका कॉपीराइट है और वो उसको यूज़ कर रही है। तो इस वजह से 2001 में एक एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा, डब्ल्यू टी ओ में दोहा डिक्लेरेशन आया। उन्होंने कहा कि पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी हो या पब्लिक नॉन कॉमर्शियल यूज़ हो, मतलब गवर्नमेंट का यूज़ हो या कोई भी एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिस हो, तो गवर्नमेंट जो है कंपलसरी LICENCING इशू कर सकती है without permission of patent holder.
अब आर्टिकल 31 एफ क्या कहता है, याद रखिएगा आर्टिकल 31 एफ जरूर लिखेगा बड़ा, और इसको हाईलाइट कर देगा, बड़ा अच्छा लगेगा एग्जामिनर को चेक करते हुए, पूरा आंसर भी नहीं पड़ेगा, आपको नंबर दे देगा। आर्टिकल 31 एफ कहता है ट्रिप्स का कि जो products made under compulsory licensing होंगे वो सिर्फ और सिर्फ सप्लाई होंगे डोमेस्टिक मार्केट में। इसका मतलब ये हुआ कि जो कंट्रीज़ मैन्युफैक्चर कर सकती हैं ड्रग, वो सिर्फ अपना ड्रग जो है वो एक्सपोर्ट नहीं कर सकती, ठीक है। अब उसका इम्पैक्ट पड़ता था उन कंट्रीज़ पे जो वो बेचारी मेडिसिन्स नहीं बना सकती और जिनको इंपोर्ट कर रहे हैं जेनरिक्स, तो इसलिए उनको मिलेंगे नहीं ड्रग्स, उनको तो फिर वही महंगे वाले ड्रग्स लेने पड़ेंगे। अब इस लीगल प्रॉब्लम को फॉर एक्सपोर्टिंग रिजॉल्व करा गया था 30 अगस्त 2003 में, जब डब्ल्यू टी ओ मेंबर्स ने अग्री किया था लीगल चेंजेस, कि उसमें उन्होंने कहा था कि जो गरीब कंट्रीज़ हैं वो इंपोर्ट कर सकती हैं cheaper generics made under compulsory licensing, अगर वो खुद की मेडिसिन नहीं बना पा रही हैं तो चलिए वो चीपर जेनरिक्स भी इंपोर्ट कर सकती हैं। बट मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ये बहुत कम्बरसम प्रोसेस है, इंपोर्ट करना चीप कंट्रीज से वो चीप मेडिसिन बहुत कम्बरसम प्रोसेस था। ये थर्टीएथ अगस्त 2003 को इन्होंने पास तो कर दिया था, बट ये बहुत कम्बरसम प्रोसेस था। अब क्या है कि हम लिखेंगे under section 92 1970 Indian act, central government भी अलाउ करता है कंपलसरी LICENCING, जो नेशनल इमरजेंसी या एक्सट्रीम इमरजेंसी में हम यूज़ कर सकें। अब मगर क्या है कि जो ये कोरोना वैक्सीन की बात चल रही है, इसमें बहुत सारे स्टेप्स हैं और कॉम्प्लेक्स इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मैकेनिज्म है। जैसे मैंने अभी आपको आटे के टाइम पे बताया था कि अगर आपको वीट बनाना आता है तो आपको ये नहीं पता, उसको फ्लोर मिल नहीं है आपके पास, तो एक प्रोसेस आपका ये हो गया। दूसरा प्रोसेस ये हो गया कि आपको फिर आटे से डो बनाना नहीं आता, जिससे आप मतलब आटा गूंदते हैं, वो नहीं पता। तीसरा हो गया कि आपको रोटी नहीं बनानी आती। तो कई प्रोसेस हो गए। ये नहीं है कि वीट आया आपने वो खा लिया, ऐसा नहीं है। आपको वीट से आटा बनाना है, आटे फ्लोर मिल में आटे से आपको डो बनाना है, डो से फिर आपको रोटी बनानी है, ठीक है। तो ये कई प्रोसेस हैं, तो इसमें कई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मैकेनिज्म इन्वॉल्व हैं, तो इसलिए और different types of IP rights हमें अप्लाई करने पड़ेंगे डिफरेंट स्टेप्स पे। ये नहीं है कि एक ही इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ले लिया कि हमने वीट उगा लिया, अब वीट उगाने से तो आटा नहीं, रोटी नहीं बनी ना। चलिए हमने एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पे कंपलसरी LICENCING इशू कर भी दी कि हमने वीट उगा लिया, अब वीट उगाने से हमारा रोटी नहीं बनती है, फिर हमें कंपलसरी LICENCING इशू करनी पड़ेगी फ्लोर मिल के लिए, फिर कंपलसरी LICENCING इशू करनी पड़ेगी वीट आटे से डो बनाने के लिए। तो इसमें कई चीज़ें हैं अनलॉक करने के लिए फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ वैक्सीन। अब ये पेटेंट जो है कंसेप्चुअल नॉलेज भी प्रोटेक्ट करता है, ठीक है ना, वो ट्रेड सीक्रेट्स में आ जाता है ना। तो फिर वो अपनी जो क्लिनिकल ट्रायल्स हैं जो उन्होंने जिसमें वैक्सीन सेफली चलती है नहीं चलती, उसकी एफिशिएंसी जो है वो भी कॉपीराइट से प्रोटेक्टेड है, जो वो ट्रायल्स कर रहे हैं वो भी कॉपीराइट से प्रोटेक्टेड है, और जो बायोलॉजिकल रिएक्शन से हमारी इम्यूनिटी बन रही है वो भी कॉपीराइट से प्रोटेक्टेड है। तो खाली पेटेंट वेवर से पावर नहीं करेगा मैन्युफैक्चर को to start vaccine production immediately. ये प्रॉब्लम फेस कर रहा है इंडिया। दूसरा क्या है, इंडिया के पास अब अगर जैसे आपने देखा होगा कि सेरम इंस्टीट्यूट और उनका बन के इंडिया के अपने पास टेक्नोलॉजी आ गई है, बट दिक्कत क्या है कि अब इंडिया बना है मसीहा, इंडिया हैज़ बिकम मसीहा ऑफ developing countries and poor countries कि मैं अपने लिए तो बना लूँगा मगर उन देशों के लिए कौन लड़ेगा जो गरीब हैं बेचारे। तो इसलिए अपनी इंडिया ने वॉइस रेज करी है, ये भी पॉइंट जो लिखेगा। अब दूसरा हम लिखेंगे कि क्या है कि हमने, आपको मैं बताता हूँ, हमने बेयर्स का ना एक कैंसर ड्रग बनता था, वो हमने उसका कैंसिल कर दिया था, हमने कंपलसरी LICENCING इशू कर दी थी, आई थिंक अराउंड 2009-10 में की थी। तो उस टाइम भी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी, यूएस ने अपना डिस्प्लेजर किया था। अब क्या होता है कि देखिए क्या होता है, आपको डिप्लोमेटिक नेशंस में, कंट्रीज़ में जब डिप्लोमेटिक रिलेशंस होते हैं ना, आप किसी को भी पर्टिकुलर नाराज़ करके नहीं चल सकते। आपको पता है इंडिया को यूएस का सपोर्ट हर जगह चाहिए, हम चाइना के साथ भी वॉर पे हैं, पाकिस्तान के साथ भी वॉर पे हैं, पता चले हम, हम रशिया को भी नाराज़ नहीं कर सकते, हम यूएस को भी, they are, they are world powers, तो उनको नाराज़ नहीं कर सकते। तो उस टाइम भी यूएस ने अपनी डिस्प्लेजर एक्सप्रेस की थी। और ओवर द ईयर्स कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री जो है, जिसको रिलेशंस बना के रखने हैं ट्रेड के भी सबके भी, उन्होंने हेल्थ मिनिस्ट्री से ये प्रेशर जो है रेजिस्ट किया है और उन्होंने बार बार कहा है कि हमने ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में यूज़ करना है, जल्दी हमने यूज़ नहीं करना है, ठीक है। अब इसकी आती है कंक्लूजन की बारी। कंक्लूजन हम लिखेंगे इलेवेंथ मई का जो लेक्चर हमने कल डिस्कस किया था वो चार पॉइंट्स, और उसके बाद जो हमने क्या, क्या कहा था कि इस टाइम हमें एग्जैक्ट ज़रूरत क्या है कि कैसे मल्टीनेशनल कंपनीज़ को ये चाहिए, फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ को, कि वो जॉइंट वेंचर्स करें और मास प्रोडक्शन करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड में क्या हालात चल। तो वो पूरा का पूरा जो हमने कल लेक्चर डिस्कस किया था, it is very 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 important, वो सुनिएगा। उसके बाद एक क्वेरी थी कि सर कितनी देर पढ़ें, अ, हम वो कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि बात क्या है आज का लेक्चर बहुत लंबा हो गया, कई लेक्चर्स भी सुनने हैं, तो विल डिस्कस इट टुमारो और बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कितनी देर पढ़ना है कितनी देर नहीं पढ़ना है, ठीक है। और मैम एक ने कहा था कि सर मुझे सारा ईरान अरेबिया ये सब बनाइए, आज के लेक्चर्स बहुत लंबे हो गए हैं, एटलीस्ट आपका नेपाल कवर हो गया है, तो आप मुझे कल प्लीज़, अ, दोबारा मेल कर दीजिएगा ताकि मैं कल के आपके लेक्चर में आपका ले लूँ कि कौन कौन से हमने आपके, अ, वी हैव, अ, लेफ्ट आउट। तो आपको आज नेपाल का हो गया है, जो दो तीन रह गए हैं आप प्लीज़ मुझे आज, अ, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कौन कौन से रह गए हैं। और एक ने पूछा था कि कितना सीरियस कैंडिडेट को पढ़ना चाहिए कितना नहीं, आज का लेक्चर लंबा हो गया, कल हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। That's it for today, thank you so much. अगर आपको ये समझ आ गया और ट्रिप्स का क्या प्रॉब्लम थी क्या नहीं, अगर अपनी क्वेरी और जिन जिन को भी ये क्वेरी थी या जिनके दिमाग में ये डाउट्स थे अगर समझ आ गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए अगर समझ आया नहीं आया कैसा लगा। Thank you, that's it for today, thank you so much.